INS Vikrant के लॉन्च पर ओवैसी का बार, पीएम मोदी पर किस बात को लेकर साधा निशाना? आखिर ओवैसी को सता रही है कौन सी चिंता? एयरक्राफ्ट कैरियर INS Vikrant भारतीय नौसेना के बेड़े में शामिल हो चुका है। पीएम मोदी ने केरल में अत्याधुनिक तकनीकों से लैस एयरक्राफ्ट कैरियर INS Vikrant को नौसेना को समर्पित किया। ये पल पूरे देश के लिए बेहद ही खास था। INS Vikrant के नौसेना में शामिल होने के साथ ही पूरी दुनिया ने भारत की ताकत देखी। एक ओर जहां भारत के ऐतिहासिक कदम के बाद देश दुनिया में केंद्र सरकार की तारीफ हो रही है, वहीं एआईएमआईएम के मुखिया असदुद्दीन ओवैसी, कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने पीएम मोदी को आड़े हाथों लिया है। Asaduddin owaisi ने पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए कहा कि अब जब INS Vikrant को लॉन्च कर दिया गया है, हमें तीसरे करियर एयरक्राफ्ट के बारे में सोचना चाहिए, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसकी इजाज़त नहीं दे रहे हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि उन्होंने देश की अर्थव्यवस्था को बर्बाद कर दिया है। अब उनके पास पैसा नहीं है। हमें 200 शिप की ज़रूरत है, लेकिन हमारे पास मौजूदा समय में सिर्फ 130 शिप ही हैं। वहीं कांग्रेस ने INS Vikrant की नौसेना में शामिल होने को बहुत बड़ी उपलब्धि करार दिया है, लेकिन दूसरी ओर कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए कहा कि भारत के प्रधानमंत्री शासन में निरंतरता को कभी नहीं मानते। INS Vikrant का आज चालू होना एक बहुत बड़ी उपलब्धि है, लेकिन इसे 22 साल पहले शुरू किया गया था, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी इसका श्रेय खुद ही ले रहे हैं।
इन गवर्नेंस, शासन में एक निरंतरता निरंतरता होती है, हमारे प्रधानमंत्री उसको कभी स्वीकारते नहीं है। INS Vikrant जो आज कमीशन हुआ है, जो कोचिन शिपयार्ड में बनाया गया है, एयरक्राफ्ट कैरियर है, एक बहुत बड़ी उपलब्धि है हमारे देश के लिए। पर इसकी शुरुआत 22 साल पहले हुई थी और पहले वाजपेयी जी की सरकार, बाद में मनमोहन जी की सरकार, बाद में मोदी सरकार। एक शासन में निरंतरता होता और 22 साल लगे हैं। और प्रशंसा हम करते हैं Indian Navy के इंजीनियर, अफसर जो काम किए हैं, जो कारीगर, जो वेल्डर हैं, फिटर हैं, मैकेनिक हैं कोचिन शिपयार्ड में। पर यह कहना कि ये सिर्फ 2014 के बाद की उपलब्धि है, ये बिल्कुल गलत। आज अगर आप INS Vikrant का मील पत्थर देखें, ये 1999 में शुरू होता है और कमीशन आज हुआ है। आज के प्रधानमंत्री तो फोटो लेंगे, बड़े-बड़े भाषण देंगे और कहेंगे मैं आया 2014 में ये सब शुरुआत हुई, ये बिल्कुल गलत है, ये बेबुनियाद है। देखिए, हमारे प्रधानमंत्री के एक गुण है, वो सब काम के लिए वो श्रेय खुद ले लेना चाहते हैं।
आरोप प्रत्यारोपों से इतर अगर हम INS Vikrant की बात करें तो एयरक्राफ्ट की लैंडिंग का ट्रायल नवंबर माह में शुरू होगा और 2023 के मध्य तक इसे पूरा कर लिया जाएगा। इस लॉन्च के साथ ही भारत उन बड़े देशों की लिस्ट में शामिल हो गया है जिनके पास स्वदेशी तकनीक से बना हुआ एयरक्राफ्ट है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। ताज़ा अपडेट्स के लिए बने रहें वनइंडिया हिंदी के साथ।